रेलवे में असिस्टेन लोको पाइलेट क्या होता है अगर आप नहीं जानते असिस्टेन लोको पाइलेट क्या होता है तो यह वीडियो अन तक जरू देखिए Assistant Locopilot, Assistant मतलब सहयक जो train चलाता है, जो train का driver होता है उसे Locopilot बोलते हैं और Assistant Locopilot मतलब जो train के driver का सहयक होता है उसे Assistant Locopilot कराता है तो Assistant Locopilot बनने के लिए क्या-क्या सैक्षनिक योगेता लगता है और Assistant Locopilot बनने के लिए कितनी आयूशीमा लगती है और उसके कितना वेतानमान और भत्ते आधी सब मिलता है और किस तरह आप एक Locopilot एक Assistant Locopilot बन सकते हैं मैं इस वीडियो में पूरा डीटेल से डीटेल के साथ बताने वाला हूं तो इस वीडियो को अन तक जरू देखिए तो नमस्कार दरस्तो मैं हूं जग्डियो को मारिया और हमारे इस यूट्यू चनल में आपसे भी कस्वागत है अगर आपने इस चनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चनल को ज़रू सब्सक्राइब कर देजएगा और बेल अकान को ज़रू दबा देजएगा जिससे आने वाले वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिले मैं इसी तरह का वीडियो बनाकर लेकर लाते रहता हूं मैं एक online computer center में काम करता हूं जो की मेरा काम होता है online form fill up करना तो मैं अपने यहां पर experience share करना चाहता हूं और आप लोगों को बताना चाहता हूं कि क्या क्या इसका process होता है कैसा channel ट्रक्रिया होता है तो इस वीडियो को अंधे तक जरूर देखें पहला point आता है assistant local pilot क्या है तो railway में assistant local pilot का रोल का भी आहम होता है assistant local pilot train drive करने में local pilot की मदद करता है assistant local pilot की नौकरी के लिए लगातार ध्यान बनाए रखने और तूरंद कारे करने की छमता बहुत जरूरी है assistant local pilot train को drive करते समय local pilot signal भेजना लोकों के सही तरीके से चलते रहने और छोटी मुटी repairing को ठीक करने में मदद करता है railway में assistant local pilot को promotion देकर senior assistant local pilot और उसके बाद local pilot बना जाता है local pilot के बाद उमिद्वार, power controller, crew controller, local format या local supervisor बन सकते हैं उसके बाद दूसरे नमबर आता है assistant local pilot के लिए आवश्यक्षक्षिनिक योग गयता तो railway में assistant local pilot बनने के लिए उमिद्वारों के pass, matriculation या समकक्ष उत्तीन होना चाहिए मतलब दूसरे पास या समकक्ष उत्तीन होना चाहिए और act apprenticeship या ITI या AICTI से माने ता प्राप्त mechanical या electrical या electronics या automobile engineering में डिपलोमा या कोई उच्चे सक्षिनिक तक निकी योग गयता होनी चाहिए तर ITI के छात्र लोको पालेट के लिए पर फॉर्म भरते हैं उसके बाद तीसर नमबर आता है असिस्टेन लोको पालेट के लिए आवस्यक आयू सीमा तो railway में असिस्टेन लोको पालेट बनने के लिए उमिद्वारों की नियुंतम आयू अठा वर्स और अधिक्तम आयू 28 हाइस वर्स होने चाहिए हलांकि आरक्षित स्रेणियों जैसे SC हो गया और ST हो गया या भूत पूर्वसायनिक या PWD आधिको केंद्री कर्माचारियों से संबंधित नियमों के अनुसार अधिक्तम आयू सीमा में छूट प्रदान किया जाता है तो ये हो गया आयू के संबंधित उसके बाद आता है NEXT POINT चाहू था assistant locopilot की chain प्रक्षिया किस प्रकार होता है तो assistant locopilot की chain प्रक्षिया में लीखित परिच्छा अभिरुची परिच्छा और document verification सामिल होता है विभिन रेलवे भरती बोडो में आविदन के पस्चात सैक्षेनिक योगेता कनुसार प्राप्त आविदनों में सही सही उमिद्वारों की सार्ट लिस्टिंग की जाती है जिससे फर्स्ट इस स्टेज में यहाँ पर कंपुईटर द्वारा यहाँ पर एक्जाम होता है जिसमें कुल 60 मिनट होता है और लगभग 75 प्रशन यहाँ पर पूछे जाते हैं और उसके बाद इसमें दूसरा एक्जाम भी होता है मतलब फर्स्ट टियर और सेकंड टियर एक्जाम होता है जिसमें सेकंड दूसरा एक्जाम में 150 मिनट को होता है और लगभग उसमें 90 प्र उसके बाद पांचो नमबर आता है इस परिच्छा में सफलता पाने के लिए करेंट अफैर्स ज़्यादा पढ़ना चाहिए तो दोनों ही चड़नों में सफल होने वाले उमिद्वारों को एक और कंप्यूटर बेस्ट एप्टीट्यूट टेस्ट देना होता है इसमें इस परिच्छा में सफल उमिद्वारों को डाकूमेंट वरिफीकेशन के लिए बुला जाता है असिस्टेन लोको पालेट के लिए आयोजीत होने वाली फर्स्ट स्टेज CBT मतलब कंप्यूटर बेस्ट आउर्स जेकन्ड स्टेज CBT मतलब कंप्यूटर बेस्ट बेस्ट टेस् नेगेटिव मार्किंग भी होती है जिसके अनुसार प्रती तीन गलत उत्तरों के लिए एक अंक कार दे जाते हैं तो इसमें ध्यान रखने वाली यहां बात होती है कि हिसाब से यहां पर question answer को बनाना होता है उसके पर आता है दोस्तो छेटो नमबर असिस्टेंट लोको पालेट को मिलने वाला वेतन एवाम भत्ते तो रेलवे में असिस्टेंट लोको पालेट को साथवे वेतन आयोग पे मैट्रिक्स के लेवल दो के अनुसार यहां पर हुण्नी सजार का इंसियल, पे और अन्निय लागू भत्ते पर दे जाते हैं तो भत्ते में dearness allowance, running allowance, house rent allowance और night duty allowance और transport allowance दे जाता है इस प्रकार रेल्वे में असिस्टें लोको पालेट की भूमी का जहां काफी आहम होती है और पद पर नुक्त होने के बाद केरियर में आगे बढ़ने का मौका भी यहां पर मिलता है दोस्तों असिस्टेन लोको पालेट्स की चैन प्रक्रिया में सफल होने के बाद ही ट्रेनिंग और नियूकती की जाती है अन्य पदों की तरह ही असिस्टेन लोको पालेट्स की सेलेरी सातवे वेतन आयोग में बढ़ोत्री होती है तो उम्मिद करता हूँ कि यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारा उस्साह जरूर बढ़ाए अगर आपनी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेज़ेगा मैं आगे इस तरह के वीडियो और बना कर लेकर आते रहूँगा तो अशिस्टेन लोको पालेट को मैं यहाँ पर 6 पाइट बताया हूँ तो आपको पूरी तरह से यहाँ पर समझ आ गया होगा मैं आसक रता हुँ दोस्तों यहाँ वीडियो आपको बहुंत ही अच्छा लगा होगा येगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसमें लाइक जरूर कर देज़ेगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब करके बैल आकन को जरूर दबा देले जएगा जिसी आने मा के बीच अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर जरू कीजिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो पर जय हिन जय भालत जय शत्तिस कर